नमश्कार जी कैसे हैं आप दोस्तों हे देवराज रगुकुलशेश श्रीराम चद्रजी के भक्त का काम बिगारने की बात मन भी भी न लाएगे ऐसा करने से लोग में अपियाश और परलोग में दुख होगा और शोग का समान दिनों दिन बढ़ता ही चला जाएगा हे देवराज हमारा उपदेश सुनो च्रीराम जी को अपना सेवक परम प्रिय है वे अपने सेवक की सेवा से सुक मानते हैं और सेवक के साथ बैर करने से बड़ा भारी बैर मानते हैं इदभी बे सम हैं उन्हें ना राग है ना दोश है रोश है ना मवे किसी का पाप पुन और गुर दोश ही घरन करते हैं उन्होंने विश्व में करम को ही प्रधान कर रखा है जो जैसा करता है वो वैसा ही फल भूगता है ततापी में भक्त और अभक्त के हिर्दय के अनुसार सम और विशम बैवार करते हैं भक्त को प्रेम से कड़े लगा लेते हैं और अभक्त को मार कर तार देते हैं गुड रहित निरलेग मान रहित और सदा एक रस भगवान श्री राम भक्त के प्रेव वंशी सबुड हुए हैं श्री राम जी सदा अपने सेव को भक्तों की रुची रखते आएं बेद पुरान सादू और देवता इसके साक्ची हैं ऐसा हृदे में जानकर कुटिलता छोड़ दो और भरत जी के चरड़ों में सुन्दर प्रीती करो ये देवराज इंद्र श्री राम जंदर जी के भक्त सदा दूसरों के हित में लगे रहते हैं वे दूसरों के दुक से दुकी और देयालू होते हैं और फिर भरत जी तो भक्तों के शिरो मणी हैं उनसे बिलकुल ना डरो प्रवू श्री राम जंदर जी सत्य प्रत्यक और देवताओं का हित करने वाले हैं और भरत जी श्री राम जी की आग्या के अनुसर चलने वाले हैं तुम वेर्थ ही स्वार्थ के विशेश वन्ष होकर व्याकुल हो रहे हो इसमें भरत जी का कोई दोश नहीं तुमारा ही मोह है देव गुरु ब्रस्पती जी की शेष्ट बाणी सुनकर इंदर के मन में बड़ा आनंद हुआ और उनकी चिंता मिल गई तब हरशित होकर देव राज फूल बरसा कर भरत जी के सभाव की सराना करने लगे इस प्रकार भरत जी मागर में चले जा रहे हैं उनकी दशा देखकर मुणी और सिद लोग भी सी आते हैं भरत जी जब भी राम कहकर लंबी सांस लेते हैं तभी मानुचारो और प्रेम उमड पड़ता है उनके प्रेम और दीमता से पूर बचनों को सुनकर बरज और पत्थर भी पिगल जाते हैं युद्धा वासियों का प्रेम कहते नहीं बनता बीच में निवास मुकाम करके भरत जी यमना जी के तट पर आये यमना जी का जल देकर उनके नेत्रों में जल भर आया श्री रगुना जी के श्याम रंग का सुन्दर जल देकर सारे समाज सहीत भरत जी प्रेम विहल होकर श्री राम जी के विरह रूपी समुन्दर में डूपते डूपते विवेक रूपी चाहाज पर चड़ गए अथात यमना जी का श्याम बन जल देकर सब लोग श्याम बन भगवान के प्रेम में वियल हो गए और उन्हें ना पाकर विरेवेथा से पेड़ित हो गए तब बरहजित जी को या धियान आया कि जन्दी चल कर उनके साक्षा दर्शन करेंगे इस विवेक से वे फिर उससाहीत हो गए उस दिन यमना जी के किनारे निवास किया समय नुसा सबके लिए खान पान आदी की सुन्दर वेवस्ता होई निशाद राज का संकेत पाकर राथ ही राथ में घाड घाड की अगणित नावे वहां आ गई जिनका वर्दन नहीं किया जा सकता सबेरे एक ही खेवे में सब लोग पार हो गए और श्री राम चंदर जी के सका निशाद राज की इस सेवा से संतुष्ट हुए फिर इस नान करके और नदी को सिर नवा कर निशाद राज के साथ दोनों भाई चले आगे अच्छी अच्छी सवारियों पर शेष्ट मुनी हैं उनके पीछे सारा राज समाज जा रहा है उन उसके पीछे दोनों भाई बहुत सादे भूशन वस्तर और वेश से पैदर चल रहे हैं सेवक मित्र और मंत्री के पुत्र उनके साथ हैं लक्षमड सीता जी और शिरीरगुनाज जी का इसमरण करते जा रहे हैं जहाँ जहाँ शिरीराम जी ने निवास और विश्राम किया था वहाँ वह वह प्रेम सहित प्रणाम करते हैं मार्ग में रहने वाले इस्त्री पुरश या सुनकर घर और काम काज छोड़कर दौर पड़ते हैं और उनकी रूप सौंदारे और प्रेम को देखकर वे सब जनम लिए कफल पाकर आनंदित होते हैं गावों की इस्त्रियां एक दूसरे से प्रेम पुरवक कहती हैं सकी ये राम लक्षमड है की नहीं है सकी इनकी अवस्ता शरीर और रंग रूप तो वही है शील इसने उन्ही के सदरश और चाल भी उन्ही के समान प्रदु सकी इनका ना तो वा भेश बलकल वस्रदारी उनी व प्रदेश है नसीता जी ही संग है और इनके आगे चतुरंगणी सीना चली जा रही है फिर इनके मुख प्रसंद नहीं है इनके मन में खेद है है सकी इसी भेद के कर संदेर होता है उसका तरक युक्ति अनिस्त्रियों के मन भाया सब कहते हैं कि इसके समान से आनी चतुर और तेरी बाणी सत्त हैं इस प्रकार उसका समान करके दुसरी स्त्री मीठे वचन बोली श्री राम जी के राज तिलक का आनंद जिस प्रकार से भंक हुआ था वह सब कथा प्रसंद प्रेम पुरवक कहकर फिर भा भाग्यवती इस्त्री श्री भरत जी के शीर इसने और सभा की सरहाना करने नगी वह बोली देखो ये भरत जी पिता के दिये वे राज को त्याग कर पैदल चलते और फलहार करते वे श्री रांग जी को मनाने के लिए जा रहे हैं इनके समान आज कौन है भरत जी का भाई पना बक्ती और इनके आचरण कहने और सुनने से दुख और तोशों के हरने वाले हैं ये सकी उनके सम्बन्द में जो कुछ भी कहा जाए वह थोड़ा है श्री राम चंद्र जी के भाई ऐसे क्यूं न होगा चोटे बाई शत्रुगन सहीर भरत जी को देखकर हम सब भी आज धन बड़ भागनी इस्तरियों की गिंती में आ गई इस प्रकार भरत जी के गुण सुनकर और उनकी दश्या देखकर इस्तरियां पच्छताती है और कहती है या पुत्र के कई जैसी माता के योग नहीं कोई कहती है इसमें रानी का भी दोश नहीं है या सब भी थाता नहीं किया है जो हमारी अनकूल है कहा तो हम लोक और बेद दोनों की विदी मरियादा से ही है कुल और करतूत दोनों से मलिम दुछ इस्तरियां जो बुरे देश जैंगली प्रांत और बुरे गाउ में बसती है और इस्तरियों में भी नीच इस्तरियां है और कहा या महान पूडियों का परणांच सरूप इनका दर्शन ऐसा ही आनंद और आश्च्रे गाउ गाउ में हो रहा है मानो मरू भूमी में कल्प ब्रक्ष उग गया हो भरत जी का सरूप देखते ही रास्ते में रहने वाले लोगों के भाग खुल गया है इस प्रकार अपने गुणों सहीद श्री राम चंद्र जी के गुणों की कथा सुनते हैं और श्री रगुनात जी को इस्मरण करते हैं भरत जी चले जा रहे हैं वे तीर्थ देकर इसनान और मुनियों के आश्रम तथा देवताओं के मंदिर देकर प्रणाम करते हैं और मनीमन या वरतान मानते हैं कि श्री सीता राम जी के चरण कमलों में प्रेम मार्ग में फीन, कोल, आदी, बनवासी तथा बानप्रस्त, भ्रमचारी, सन्यासी और विरक्त मिलते हैं उनमें से जिस तिस से प्रणाम करके पूछते हैं कि लक्षवण जी, श्री राम जी और जानगी जी किस वन में हैं वे प्रभू के सब समाचार कहते हैं और भरत जी को देख कर जनम का फल पाते हैं जो लोग कहते हैं कि हमने उनको खुशल पुर्वक देखा है, उनको ये श्री राम लक्षमण के समानी प्यारे मानते हैं इस प्रकार सबसे सुन्दर वानी से पूछते और श्री राम जी के बनवास की कहानी सुनते जाते हैं उस दिन वही ठहर कर दुसरे दिन प्राता काल ही श्री रगुनाद जी का इसमरण करके चलें साथ के सब लोगों को भी बरत जी के समानी श्री राम जी के दरशन की लालसा लगी हुई है सबको मंगल सूचक शबुन हो रही है सुख देने वाले पुरुष्यों के तायने और इस्त्रियों के पाएं नेत्र और पुजाएं फड़क रही है समास सहीद भरत जी को उच्सा हो रहा है कि श्री राम चंदर जी मिलेंगे और दुख का तहा मिट जाएगा जिसके जी में जैसा है वह वैसा ही मनुरत करता है सब इस नहीं रूपी मदरा से चके प्रेम में मतवाले हुए चले जा रहे हैं अंग शीतल है रास्ते में पैर डगमगा रहे हैं और प्रेम मश वियल बचन भोल रहे हैं रामसका निशाद राज ने उसी समय सभावी की सुभावना परवत शिरो मडी कामद गिरी दिखलाया जिसके निकटी पियसनी नदी के तट पर सीता जी समय तोनों भाई निवास करते हैं सब लोग उस परवत को देखकर जान की जीवन श्री राम चंद्रजी की चैरों ऐसा कहकर दंडवत प्रणाम करते हैं राज समाज प्रेम में ऐसा मगन है मानो श्री रगुनाज जी अयोध्या को लौट चले हैं बरदी जी का उस समय जैसा प्रेम था वैसा शेज जी भी नहीं कह सकते कभी के लिए तोवा वैसा ही आगा में जैसा एहंता और मंता से मलिल मनुश्यों के लिए भ्रम नर्ण सब लोग श्री राम चंद्र जी के प्रेम के मारे शीतल होने के करण सुर्यास धोने तक दिन भर में तो ही कोस चल पाए और चल स्थल का सुपास देखकर रात को वही बिना खाए पिये ही रह गया रात बीतने पर श्री रगुनाद जी के प्रेमी भरत जी ने आगे गवन किया श्री सीता जी का सपन श्री राम जी को कोल की रातो दारा भरत जी के आगवन की सुचना राम जी का शोक लच्मर जी का क्रूर उदर श्री राम चंद्र जी रात शेश रहते ही जागे रात को सीता जी ने ऐसा सपन देखा मानो समाज सही बरद जी यहां आए है प्रवु के बियोग की अगनी से उनका शरीर संत्रक्त है सभी लोग मन में उदास, दीन और दुखी है स्वासों को दूसरी ही सूरस में देखा सीता जी का सपन सुनकर श्री राम चदर जी के नेत्रों में चल भर गया और सबको सोच से छुडा देने वाले प्रवु सयम लीला से सोच के वन्ष हो गया और भोले लक्षमण यह सपन अच्छा नहीं है कोई भीशन को समाचार बहुत ही बुरी कबर सुनावेगा ऐसा कहकर उन्होंने बहाई सहित इसनान किया और तिरपुरारी महा देव जी का पूजन करके साधों का सम्मान किया देवताओं का सम्मान पूजन और मुनियों की बंदना करके श्री राम चंदर जी बैठ गय और उत्तर दिशा की ओर देखने लगे अकाश में दूल छा रही है बहुत से पक्ची और पशु व्याकुलो कर भागे वे प्रभु के आश्रम को आ रही है तुरसी दास जी कहते हैं कि प्रभू श्री राम चंदर जी या देख कर उठे और सोचने लगे क्या कारण है वे चित्त में आश्रे युक्त हो गए उसी समय कोल भीलो ने आकर सब समाचार कहें तुरसी दास जी कहते हैं कि सुन्दर मंगल बचन सुनते ही च्री राम चंदर जी के मन में बड़ा आनंद हुआ शरीर में पुलका वली च्छा गए और श्रद रितु के कमल के समार नेत्र प्रेमा शरुओ से भर गए सीता पती श्री राम चंदर जी पुन्न सोच के वंश हुए कि भरत के आने का क्या कारण है फिर एक ने आकर ऐसा कहा कि उनके साथ में बड़ी भारी चतुरंगणी सेना भी है यह सुनकर श्री राम चंदर जी को अतियंत सोच हुआ इधर तो पिता के बचल और उदर भाई भरत जी का संकोच भरत जी के सभाव को मन में समझ कर तो प्रभू श्री राम चंदर जी चित को टहराने के लिए कोई स्थान ही नहीं पाते तव या जानकर समाधान हो गया की भरत सादू और सयाने है तता मेरे कहने में आज्याकारी है लक्षमर जी ने देखा की परभू श्री राम जी के रिदे में चिंता है तो वे समय के अनुसार अपना नीती युक्ति पिचार कहने लगे हे स्वामी आपके बिना ही पूछे मैं कुछ कहता हूँ सेवक समय पर ठिडाई करने से ठीड नहीं समझा जाता है अथाता आप पूछे तम मैं कहूँ ऐसा अफसर नहीं है इसलिए या मेरा कहना ठिडाई नहीं होगा हे स्वामी आप सरवगों में शिरो माड़ी है सब जानते ही है मैं सेवक तो अपनी समझ की बात कहता है हे ना ता परम सिरदय बिना ही करन परम हित करने वाले सरल हिरदय तरता शील और स्ने के पंडार है आपका सभी पर प्रेम और विश्वास है और अपने हिरदय में सब को अपने ही समान जानते हैं परंतु मूर विशाई जी प्रभुता पाकर मोह वंश अपने असली सरूल को प्रगट कर देते हैं भरत निती परयन सादू और चतूर तदा प्रभु आपके चरणों में उनका प्रेम है इस बात को सहरा जगत जानता है विबरत जी आश्री राम जी आपका पद सिंग्यासन या अधिकार पाकर धरन की मर्यादा को नुटा कर चले हैं कुटिल खोटे भाई बरत कुछ समय देख कर आप जानकर की राम जी आप बनवास में अकेले असा हैं अपने मन में बुरा बिचार करके समाद छोड़ कर राज्यों को निश्कंटक करने के लिए यहां आए हैं करोडो अनेको परकार की कुटिल ताएं रच कर सेना बटोर कर दोनों भाई आए हैं यदि इनके हिरदे में कपट और कुचाल लाओती तो रत घोड़े और हातियों की कतार ऐसे समय किसे सुवाती परन्तु भरत को ही व्यर्द कौन दोश दे राज पदपा जाने पर सारा जगत थी पागल मतवाला हो जाता है चंद्रमा गुरुपतनी गामी हुआ राजा नियूश भरामडों की पालकी पर चड़ा राजा बेन के समान नीच तो कोई नहीं होगा जो लोक और बेद दोनों से भी मुख हो गया सहसर भावु देवराज इंद्र और त्रशंकु आदि किसको राज मद ने कलंक नहीं दिया भरत ने यह उपाई उचीछी किया है क्योंकि शत्रू और रिन को कभी जरा भी शेश नहीं रखना चाहें हाँ भरत ने एक बात अच्छी नहीं की जो राम जी आपको आसहा जानकर उनका निरादर किया पर आज संगराम में श्री राम जी आपका क्रोध पूर मुख देखकर यह बात भी उनकी समझ में विशेश रूप से आ जाएगी अथासिस निरादर का फल वी वे अच्छी तरह पा जाएंगे इतना कहते ही लक्षमर जी नीती रस भूल गए और युद रस रुपी ब्रक्ष पुलका वली के बाने से फूल उठा अथा अथा नीती की बात कहते कहते उनके शरीर में वीर रस चा गया वी प्रभूर श्रीराम चंदर जी के चरणों की वंदना करके चरण रच को सिर पर रखकर सच्चा और सभाविक बल कहते वे बोले हे नात मेरा कहना अंचितना मानियेगा बरत ने हमें कम नहीं प्रचारा है हमारे साथ कम छेड़ चाड़ नहीं किये आकिर कहां तक सहा जाए और मन मारे रहा जाए जब स्यामी हमारे साथ है अधनुष हमारे हाथ में है चत्रिय जाती रगुकुल में जनम और फिर मैं श्रीराम जी आपका अनुगामी सेवक हूँ यज अगर जानता है फिर भला कैसे सहा जाएं दूल के सवान नीच कौन है परंत वाभी लात मारने पर सिर ही चड़ती है यूँ कहकर लक्षमण जी ने उठकर हाथ जोड़कर आग्या मांगे मानो वीर रस सोते से जाग उठाओ सिर पर जटा बांद कर कमर में तरकस कसलिया और धनुष को सजाकर तता बान को हाथ में लेकर का आज मैं शिरी राम आग का सेवक होने का यश लूँ और भरत को संगराम में शिक्षा दूँ शिरी राम चंदर जी आग के निरादर का फल पाकर दोनों भाई बरत शत्रुगन रण शैया पर सोवे अच्छा हुआ जो सारा समाज आकर एकत्र हो गया आज मैं पिछला सब क्रोध प्रगट करूँगा जैसे सिंग हातियों के छुंड को कुचल डालता है और बाज जैसे लवे को लपेट में ले लेता है वैसे ही भरत को सेना समेत और छोटे भाई सहीत रिस्तार करके मैदान में पचालूँगा यदि शंकर जी भी आकर उनकी साहिता करे तो भी मुझे राम जी की सोगंद है मैं उन्हें युद में अवश्य मार डालूँगा छोडूँगा नहीं लचमण जी को अतियंत्यक्रोज से तम तमाया हुआ देकर और उनकी परमाणिक सत्त सोगंद सुनकर सब लोग भैबीत हो जाते हैं और लोग पाल घबडा कर भागना चाहते हैं सारा जगत भै में डूब गया तर लचमण जी के अपार बाहू बल की प्रशैशा करती हुई अकाश वाणी हुई हे ताद तुम्हारे प्रताप और परवाव को कौन कह सकता है और कौन जान सकता है प्रंतु कोई भी काम हो उसे अनुचित उचित फूब समझ भूज कर किया जाए तो सब कोई अच्छा कहते हैं बेद और विद्वान कहते हैं कि जो बिना बिचारे जल्दी में किसी काम को करके पीछे पच्चताते हैं वे भुद्धिमान नहीं है श्री राम जी का लच्छमर जी को समझाना एवं भरत जी की महिमा कहना देव वानी सुनकर लच्छमर जी सुखचा गए श्री राम चंदर जी और सीता जी ने उनका आदर के साथ सम्मान किया और काहे तात तुमने बड़ी सुन्दर नीती कही ये भाई राज का मद सबसे जिनोंने साध्वों की सभा का सेवन सतसंग नहीं किया वही राजा राज मद रूपी मद्रा का आच्यमन करते ही पीते ही मदवाले हो जाते हैं। विष्णु और महादेव का पदपाकर भी बरत को राज का मद नहीं होने का क्या कभी कांजी की बूदों से शीर समुदर नश्ठ हो सकता है फट सकता है। अंधिकार चाहें तरुन मध्याय के सूर को निगल जाए। आकास चाहें बादलों में समा कर मिल जाए। गौ के खुर इतने जल में अगस्त जी डूब जाएं और पित्वी चाहें अपनी सवाविक चमा को छोड़ दे। मच्चर की फूग से चाहें समेरी उड़ जाएं परन्तु हे बाई भरत को राज मद कभी नहीं हो सकता। हे लक्षमण मैं तुमारे श्यापत और पिता जी की सोगंत खाकर कहता हूं भरत के सवान पवितर उत्तम भाई संद्वाई